Hello friends, welcome to my study time. आज के इस वीडियो में हम IGNOU की तरफ से जो FAQs आया है उसको डिस्कस करेंगे। तो कुछ दिन पहले IGNOU ने जून 2020 का जो एग्ज़ाम है उसे प्रमोट कर दिया था। तो स्टूडेंट्स के मन में बहुत सारे ऐसे सवाल थे जिसका आंसर किसी को भी पता नहीं था। तो यहाँ पर IGNOU का जो ऑफिशियल साइट है, ऑफिशियल साइट में एक नोटिफिकेशन आया, आया है जहाँ पर ये फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन है और यहाँ पर कुछ क्वेश्चन है और उनका आंसर भी दिया गया है। तो इसे पढ़ने के बाद आपके मन में जो भी डाउट्स होंगे IGNOU 2020 जून का जो एग्ज़ाम प्रमोशन के ऊपर सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। तो यहाँ पर मैं ये जो FAQ है इसे कंप्लीट डिस्कस नहीं करूँगा क्योंकि यहाँ पर बहुत सिंपल क्वेश्चन है और सिंपल में आंसर भी दिया गया है। बस आप इसे IGNOU का जो ऑफिशियल साइट है वहाँ पर जाके इसे डाउनलोड कर दीजिए, तो आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पर क्या-क्या सवाल है और क्या-क्या आंसर है। यहाँ पर अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम के लिए भी क्वेश्चंस हैं, यहाँ पर पीजी प्रोग्राम के लिए भी बहुत सारे क्वेश्चन का आंसर है। और यहाँ पर जो बहुत सारे जो स्टूडेंट्स के मन में डाउट था, यहाँ पर जो लास्ट क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर ए, एक क्वेश्चन है। तो यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट्स के मन में ये डाउट था कि यहाँ पर आप क्वेश्चन देख सकते हैं, if I couldn't fill the term examination June 2020 form, will I be given the opportunity for exemption in the term examination of June 2020? तो इसका आंसर है yes, the university will give you an online option form to opt for exemption from appearing in the term examination. तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन का यहाँ पर आंसर है, इसे आप डाउनलोड कर लीजिए और पढ़ लीजिए एक बार, ताकि जो जून 2020 के एग्जाम, एग्जाम के ऊपर जो भी आपके डाउट्स हैं वो सारे क्लियर हो जाएंगे। बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में ये लिखा है, तो इसे समझाने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए and my study time YouTube channel को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.